आज जो हम बात करने वाले हैं वो है टीचिंग एड और teaching learning material. ये ऐसा टॉपिक है जो टीचिंग लाइन से जो भी पर्सन जुड़ा है, चाहे वो अभी ट्रेनिंग कर रहे हैं डिप्लोमा लेवल या बीएड लेवल या एमएड लेवल से कर रहे हैं, या फिर जो अब टीचर हैं जो टीचिंग कर रहे हैं, सभी के लिए इम्पॉर्टेंट है ये टॉपिक। और पता होना चाहिए आपको कि टीचिंग एड क्या है और teaching learning material क्या है, साथ ही साथ इन दोनों में डिफरेंस क्या है। बहुत लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं टीचिंग एड और teaching learning material में। तो चलिए आज हम यही जानते हैं इसी के बारे में कि क्या है टीचिंग एड और क्या है teaching learning material और इन दोनों में डिफरेंस क्या है। तो चलिए बिना वक्त ज़ाया किए हम आज की क्लास शुरू करते हैं। लेकिन आज की क्लास शुरू करने से पहले जल्दी से आप अगर चैनल पे नए हैं तो ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए, अपडेट के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे इस चैनल पे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिले। साथ ही साथ अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपने कहावत तो सुनी होगी, एक सिक्के के दो पहलू। इसी तरीके से आपका टीचिंग जो है और टीचिंग एड जो है एक सिक्के के दो पहलू हैं। एक के बगैर दूसरा कंप्लीट नहीं हो सकता और एक दूसरे इफेक्टिव जो है एक दूसरे को बनाते हैं। टीचिंग लर्निंग एड जो है एक लर्निंग प्रोसेस में बहुत हेल्पफुल होता है और किसी भी टीचर की टीचिंग को जो है टीचिंग को इफेक्टिव बनाने में और साथ ही साथ उसको आ, आ, उसके गोल तक पहुंचाने में हेल्प करता है। जो टारगेट होता है, टारगेट उनका जो भी टीचर का होता है उस तक पहुंचाने में एक टीचिंग एड का बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है। इसलिए जो है टीचिंग एड को या teaching learning material को टीचर के हाथ का एक टूल बोला जाता है, जिससे वो कभी भी कोई भी सब्जेक्ट जो है उससे teaching learning material के द्वारा उसे इफेक्टिव बना सकती है, प्रेजेंट करती है अपनी टीचिंग को। लेकिन एक चीज़ याद रखिए, इफेक्टिव तभी बनेगा जब टीचर को टीचिंग लर्निंग एड के बारे में या teaching learning material के बारे में पूरी तरीके से जानकारी होगी और कब कहाँ उसको यूज़ करना है, किस तरीके से प्रेजेंट करना है, किस तरीके से बनाना है, या उसे कब कहाँ कितना यूज़ करना है, किस बच्चे के लिए करना है, किस सब्जेक्ट में कौन सा TLM यूज़ होगा, इस के बारे में पूरी जानकारी हो, तभी टीचर एक सही teaching learning material या टीचिंग लर्निंग एड या टीचिंग एड को चूज कर पाएगी अपनी टीचिंग को इफेक्टिव बनाने में और लर्निंग के टारगेट को अचीव करने में।
साथ ही साथ ये जो Teaching Aids होते हैं फुल ऑफ टेक्नोलॉजी और टेक्निक से भरे हुए होते हैं, वो आज की मॉडर्न जो हमारी टेक्नोलॉजी है उस पर बेस्ड होते हैं, जिससे बच्चा जो है पूरे तरीके से एक बुक्स पे डिपेंड नहीं होता है। उसकी जो टीचिंग होती है मॉडर्न टीचिंग के हिसाब से होती है, आज की टेक्नोलॉजी से वो अपडेट रहता है, जिसकी वजह से टीचर की इफेक्टिव टीचिंग तो होती है, साथ ही साथ बच्चा जो है ये आज के टाइम की टेक्नोलॉजी से अपडेट रहता है, इंट्रोड्यूस रहता है, उसे यूज करना भी साथ ही साथ सीखता है। डेफिनेशन Teaching Aids और teaching learning material. सबसे पहले हम देखते हैं Teaching Aids के बारे में। Teaching aids is the age of science and technology. The teaching learning program have also been affected by it. The process of teaching learning depends upon the different types of equipment available in the classroom. Teaching learning जो, सॉरी, टीचिंग जो एड्स है वो आज की साइंस और टेक्नोलॉजी से भरे हुए हैं, और ये जो इक्विपमेंट है, ये टेक्नोलॉजी जो है हमारी लर्निंग को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है, इफेक्ट जो करती है बेटर वे में करती है। उसके बाद ये जो Teaching Aids हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इक्विपमेंट हैं, Teaching Aids जो हैं वो हमारे क्लासरूम में अवेलेबल होते हैं। लाइक एग्जांपल के तौर पे जो आप अपने क्लासरूम में डिफरेंट टाइप के लॉट्स ऑफ जो इक्विपमेंट देखते हैं, लाइक आपका स्मार्ट बोर्ड हो गया, कंप्यूटर हो गया, प्रोजेक्टर हो गया, ये सभी क्या है, Teaching Aids हैं। नेक्स्ट आता है teaching learning material. Teaching learning material जो है in the field of education, ये स्पेसिफिक एजुकेशन फील्ड से है, लेकिन टीचिंग एड जो है, हमने जैसे अभी बात की कंप्यूटर की, कंप्यूटर जो है वो अदर फील्ड में भी यूज होता है, लेकिन उसका यूज हम टीचिंग में भी कर सकते हैं। प्रोजेक्टर की बात करूँ, प्रोजेक्टर भी हम डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में यूज करते हैं, प्रेजेंटेशन देने के लिए ऑफिसेज में भी यूज होता है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग बाहर अदर फील्ड में भी यूज़ करते हैं, साथ ही साथ डिफरेंट टाइप ऑफ इक्विपमेंट जो अदर फील्ड में यूज़ होते हैं, लेकिन हम टीचिंग में भी उसका यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे उसको टीचिंग एड कहते हैं। लेकिन teaching learning material का जो है यूज़ हमेशा एजुकेशन में होता है और कहीं नहीं होता। TLM is the commonly used acronym the stand for teaching learning materials. Broadly, the term referred to a spectrum of educational materials that teachers use in the classroom to support specific learning objective as a set out in lesson plan. Teaching learning material जो है एक ब्रॉड टर्म है जिस जो हमारी एजुकेशन के लिए यूज़ होता है, उसके मटेरियल के लिए यूज़ होता है और टीचर इसका क्लासरूम में यूज़ करती है। और ये क्लासरूम में कैसे यूज़ करती है, पर्टिकुलर एक लेसन प्लान के अंदर जो कंटेंट होता है उसका जो ऑब्जेक्टिव टीचर को पढ़ाने का होता है, उस लेसन प्लान को उसे डिफाइन करने का होता है, उसे एक्सप्लेन करने का होता है, तो उसके लिए स्पेसिफिक रेडी किया जाता है। यानी teaching learning material जो एक स्पेसिफिक टॉपिक के लिए बच्चों के लिए जो रेडी किया जाता है वो teaching learning material कहलाया जाता है। Teaching aid specific education के लिए रेडी नहीं किया गया, लेकिन teaching learning material जो है स्पेसिफिक teaching learning material जो है स्पेसिफिक लेसन प्लान के लिए ही बच्चों के लिए रेडी किया जाता है। जब आप एक अच्छा teaching learning material बनाएंगे तो उसके Characteristics क्या होने चाहिए? तो सबसे पहला है, अगर आप कोई TLM बना रहे हैं वो बहुत लार्ज नहीं होना चाहिए, ना ही बहुत छोटा होना चाहिए कि बच्चा उसे देख ही ना पाए, ना ही इतना लार्ज होना चाहिए तो भी बच्चे को दिक्कत होती है उस चीज़ को देखने में। सफिशिएंट लार्ज होना चाहिए जो बच्चे के लिए ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका कि जब भी आप TLM बनाएं वो मीनिंगफुल होना चाहिए, यूजफुल होना चाहिए, ये पर्पसफुल होना चाहिए, रिलेटेड टू आपके ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। ऐसे ना हो बस आप TLM बना रही दिया क्योंकि आपको बनाना है, आपके पार्ट है टीचिंग का, बस बनाना है, उसको यूजफुल नहीं है, तो ऐसा TLM आपका नहीं होना चाहिए। फिर TLM अपडेट होना चाहिए। अपडेट का मतलब है, लाइक एग्जांपल के लिए आज मैं आपको teaching learning material के बारे में बता रही हूँ, अगर यही मैं दो तीन साल बाद फिर से आपको teaching learning material के बारे में बताऊंगी तो उस बीच में कुछ अपडेट्स आई होंगी इसके रिलेटेड, या teaching learning material कैसा होना चाहिए, कुछ और पॉइंट जुड़े होंगे, या कुछ रिसर्चेज हुई होंगी जिससे इसका कुछ मीनिंग बदल गया हो, क्योंकि टाइम के साथ बहुत चीज़ें चेंज आती हैं। तो इस वजह से जो है हमेशा अपनी जब भी टीचिंग करवाएं उसको अपडेट करें, TLM को अपडेट करें। उसके बाद आपका कोई भी TLM है स्ट्रोंग होना चाहिए। ऐसे ना हो कि आपका लॉन्ग लास्टिंग ना हो कि आप आज करवा रहे हैं कल तक वो टूट गया, ऐसा नहीं। आपका जो TLM है एक लंबे टाइम तक चलने वाला होना चाहिए। इसके अलावा चीप होना चाहिए, कम पैसों में बना हुआ होना चाहिए और कम पैसों में ऐसा इफेक्टिव बनाए जिससे बहुत कुछ सीखा जा सके। इसके अलावा इंटरेस्टेड होना चाहिए। यहाँ पे इंटरेस्टेड जो होना है मेरे लिए इंटरेस्टेड नहीं होना चाहिए, बच्चे के इंटरेस्ट से रिलेटेड होना चाहिए, उसके लिए इंटरेस्टेड होना चाहिए। इसके अलावा सिंपल और ब्रीफ होना चाहिए, यानी आप छोटे उसमें बच्चे को बहुत अच्छे तरीके से बहुत सारा कुछ समझा पाए, ब्रीफ होना चाहिए, जिसको कह सकते हैं छोटे छोटे पैकेट में बड़ा धमाका लाइक। इसके अलावा जो है आपका एक्टिविटी जो है इन्वॉल्वमेंट बच्चे का पूरी तरीके से, ऐसा TLM होना चाहिए। ऐसे नहीं कि बच्चा उसे बस देख रहा है, देख रहा है, देख रहा है, उससे बोरियत होती है, बच्चा नहीं सुन पाता है। तो ऐसा TLM बनाए जिसमें बच्चा पूरी तरीके से इन्वॉल्व हो। साथ ही साथ TLM ऐसा हो जो एक्यूरेट हो, बिल्कुल ठीक हो, ऐसा ना हो उसमें बहुत सारी मिस्टेक हो, गड़बड़ हो। इसलिए आप जब भी TLM आप बच्चे के आगे प्रेजेंट कर रहे हैं तो दस बार उसे देखें, उसमें परखें उसको। उसके बाद रियलिस्टिक बेस्ड होना चाहिए, ये नेचर से रिलेटेड होना चाहिए। इसके अलावा जब आप TLM बना रहे हैं तो बच्चे का करंट लेवल, मेंटल लेवल को ध्यान रखें। बच्चे का कौन सा क्लास है, कौन सा लेवल है, कौन से टॉपिक के बारे में आपने बात करनी है, क्या आपको समझाना है, उसके बारे में बेस्ड होना चाहिए। ये सब चीज़ें अगर आप ध्यान में रखते हैं तो एक अच्छा करेक्टरिस्टिक्स, अच्छा TLM जो है आप उसको बना पाएंगे। नेक्स्ट आता है प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग एड और teaching learning material, कि किस तरीके के teaching learning material हम बनाते हुए ध्यान रखते हैं। सबसे पहला प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन, कोई भी आप TLM बना रहे हैं उसका सिलेक्शन कैसे करेंगे, बच्चे की एज को ध्यान में रख के, बच्चे के इंटरेस्ट को ध्यान में रख के, बच्चे के मेंटल लेवल को ध्यान में रखते हुए, इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान में रखते हुए बच्चे का जो है बच्चे के लिए TLM प्रिपेयर्ड करना है, वो आपका है प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन। नेक्स्ट आता है आपका प्रिंसिपल ऑफ प्रिपरेशन। आप TLM का किस तरीके से प्रिपरेशन करेंगे। प्रिपरेशन आपका जो होना चाहिए, जैसे अभी मैंने बताया, ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होना चाहिए, चीप होना चाहिए। आपका प्रिपरेशन जब आप कर रहे हैं तो आप इन्वायरमेंट को देखेंगे, आपके रियलिस्टिक से उसके नेचर से देखेंगे, उसके आसपास सोशल देखेंगे कि किस तरीके से वो किस तरीके से काम कर रहा है, किस तरीके से वो रह रहा है, उसका इन्वायरमेंट कैसा है, उसे किस तरीके से चीज़ें मिल रही हैं, तो उस पे बेस्ड आपका होना चाहिए। लाइक एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बच्चे को मैंगो सिखा रही हूँ तो मैं उसके लिए एक फ्लैश कार्ड बना रही हूँ, लेकिन फ्लैश कार्ड पे पिक्चर जो है मैंगो की, आपको पता है मैंगो कितने डिफरेंट डिफरेंट तरीके के आते हैं, तो उस टाइम पे मुझे ये बच्चे के इन्वायरमेंट को ध्यान रखना पड़ेगा, बच्चे के सिचुएशन को ध्यान में रखना पड़ेगा कि वो रोज लंच में अगर मैंगो ला रहा है तो किस तरीके का ला रहा है, या घर में मैंगो आ रहे हैं तो किस तरीके के आ रहे हैं, जिस तरीके के आ रहे हैं तो उसी तरीके का मुझे फ्लैश कार्ड आगे प्रेजेंट करना पड़ेगा। तो प्रिपरेशन के अंदर बच्चे का इन्वायरमेंट, बच्चे की सिचुएशन और ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव ना हो, मतलब ज़्यादा महंगा ना हो, चीप रेट का हो, सिंपल हो, सिंपल में उसे ब्रीफ तरीके से समझाया सके, तो इस तरीके के प्रिंसिपल आपका होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका प्रिंसिपल ऑफ प्रॉपर प्रेजेंटेशन।
जब आप बच्चे का प्रिपरेशन कर दिया है TLM, then उसकी प्रेजेंटेशन जो है कैसी होनी चाहिए, एक आपकी इफेक्टिव होनी चाहिए प्रेजेंटेशन, उसे आप पूरी तरीके से क्लियर कर सको ऐसी प्रेजेंटेशन होनी चाहिए, बच्चा उसे ध्यान से देख सके ए, और बच्चा जो है उसमें सिंपल वर्ड्स को किया गया हो ताकि बच्चा उस चीज़ को सीख सके। तो इस तरीके की आपकी प्रेजेंटेशन होनी चाहिए और प्रॉपर होनी चाहिए, ऐसे ना हो उसमें कुछ चीज़ें मिसिंग है और आप उसको छेड़ रहे हो, या फिर जो है मटेरियल ढेर सारा है उसके अंदर लेकिन आप उसको एक्सप्लेन नहीं कर रहे हो, कुछ चीज़ें छोड़ रहे हो, तो इस तरीके का आपका प्रेजेंटेशन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका principle of response. Principle of response के अंदर क्या है कि जब भी आप TLM बना रहे हैं तो बच्चे का पूरी तरीके से उसके अंदर रिस्पॉन्स होना चाहिए और बच्चे का पूरी तरीके से इन्वॉल्वमेशन होना चाहिए, जैसे कि अभी हमने गुड Characteristics में पढ़ा है। नेक्स्ट है आपका प्रिंसिपल ऑफ कंट्रोल। एक टीचर का अपने TLM पे पूरा कंट्रोल होना चाहिए, उसके बारे में पूरी तरीके से जानकारी होनी चाहिए, अदरवाइज जो है इफेक्टिव TLM नहीं होगा। लाइक एग्जांपल के तौर पे अगर मैं अब प्रेजेंटेशन दे रही हूँ और सामने से कोई बच्चा इसके बारे में कुछ पूछ लेता है तो अगर मैं ब्लैंक हो जाती हूँ तो वो चीज़ सही नहीं है एक टीचर के लिए भी, और TLM भी इफेक्टिव उस टाइम पे नहीं होता है। तो आपका जो है पूरी तरीके से जो टीचर का है अपने TLM पे कंट्रोल होना चाहिए, साथ ही साथ वो अपने TLM अपने उसका आ, कोई भी टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं, जिस भी टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं वो आ, उसको बनाने के लिए उसका प्लस पॉइंट, उसका स्ट्रॉन्ग, उसके बारे में पूरी जानकारी उसको होनी चाहिए। एडवांटेज क्या है teaching learning material हम यूज़ करते हैं तो या teaching learning aid use करते हैं। सबसे पहला जो है एडवांटेज, बच्चों के लिए कंक्रीट मटेरियल प्रोवाइड करता है, यानी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम लोग बच्चे को समझाना चाहते हैं लेकिन उसके लिए हमारे पास मटेरियल नहीं होता चीज़ों को समझाने के लिए, रियल ऑब्जेक्ट नहीं होता सिखाने के लिए। लाइक एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बच्चों को क्लासरूम में पहाड़ समझाने लगूँ, माउंटेन समझाने लगूँ तो वो मेरे पास अवेलेबल नहीं है, then उस टाइम पे कंक्रीट मटेरियल अवेलेबल किया जा सकता है। साथ ही साथ अगर मैं बच्चों को कान का स्ट्रक्चर समझाने लगूँ तो कान का स्ट्रक्चर जो है अंदर तक है, तो उसके लिए मेरे पास जो है Teaching Aids नहीं है, सॉरी आपका रियल ऑब्जेक्ट नहीं है दिखाने के लिए, तो उस टाइम पे मैं teaching learning aids जो है या मटेरियल वो बच्चे को प्रोवाइड करूँगी जिससे उसको कंक्रीट मटेरियल मिलेगा उस स्ट्रक्चर को समझने के लिए। इसके अलावा कोई भी जो वर्बल इंस्ट्रक्शन है उसे मैं पूरी तरीके से ईजिली तरीके से प्रेजेंट कर सकती हूँ teaching learning material के द्वारा। इसके अलावा हमारी जो लर्निंग है वो परमानेंट रहती है। रीज़न क्योंकि जब भी हम कुछ लर्न करते हैं तो वो हमारी परमानेंट तब रहती है जब हम विजुअली कर रहे हैं। Then next second number पे हमारी लर्निंग जो आती है इफेक्टिव आती है, ऑडियो आती है, और जब ऑडियो विजुअल दोनों आते हैं तो दोनों बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। और teaching learning material के द्वारा हम ऑडियो भी देते हैं, साथ ही साथ विजुअली सारा कुछ प्रेजेंट करते हैं। इसके अलावा teaching learning material जो है वैरायटी प्रोवाइड करता है। वैरायटी यानी मेरे एक पर्टिकुलर अगर बच्चे को कोई टॉपिक करा रही हूँ, वो टॉपिक जो है वैरायटी वैरायटी डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मैं बच्चे के से करवा सकती हूँ, जिससे बच्चा भी बोर नहीं होगा और उसका जनरलाइजेशन भी बढ़ेगा और टीचर को भी करवाने में इंटरेस्ट आता है। इसके अलावा अटेंशन जो है बच्चे का इंक्रीज होता है। कम टाइम में एक बड़े से टॉपिक को बड़े इजी तरीके से सिखाया जा सकता है, जिससे एनर्जी जो है वो सेव होती है, टाइम भी सेव होता है। नेक्स्ट आता है आपका क्लासरूम जो है जो है हेल्दी क्लासरूम इंटरेक्शन जो बनाया जा सकता है, इंकरेज किया जा सकता है TLM के द्वारा। साथ ही साथ ऐसी सिचुएशन क्रिएट की जा सकती है जिससे बच्चा खुद से लर्निंग करे और उसकी टीचिंग को, टीचर की टीचिंग को इफेक्टिव बनाया जा सके, जिससे बच्चा जो है इंटरेस्ट से पढ़ता है। ऐसी सिचुएशन क्रिएट करना जिससे बच्चा जो है लर्निंग अच्छे से कर सके। पॉजिटिव इन्वायरमेंट क्रिएट करने में बहुत हेल्प मिलती है। साथ ही साथ हम सभी जानते हैं हर बच्चा इंडिविजुअली डिफरेंस है, डिफरेंट है एक दूसरे से, तो उन सभी की जो डिफरेंस हैं उन सभी में उनको ध्यान में रखते हुए डिफरेंट डिफरेंट TLM बना के बच्चों को पढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा बच्चों के लिए ऐसी सिचुएशन क्रिएट की जाती है जिसमें बच्चे खुद से इन्वॉल्व होते हैं। Teaching learning material के द्वारा ही ये हो सकता है। अगर teaching learning material एक मिनट के लिए सोच के देखा जाए नहीं है तो टीचर बस बोलता चला जाएगा, बोलता चला जाएगा, बोलता चला जाएगा, जिससे क्या होगा बच्चे बोर हो जाएंगे। तो इसलिए भी teaching learning material ज़रूरी है बच्चों को एक्टिव बनाने के लिए और लर्निंग सिचुएशन बनाने के लिए। इसके अलावा एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ को समझाने के लिए कंक्रीट जो है मटेरियल प्रोवाइड करवाता है। साथ ही साथ आपका जो TLM provide good substitutes of for the real object. जैसे कि अभी मैंने बताया बहुत सारे रियल ऑब्जेक्ट जो है क्लासरूम में नहीं लाए जा सकते हैं बच्चों को समझाने के लिए, तो उसका सब्सटीट्यूट जो है TLM बहुत अच्छा सब्सटीट्यूट है। इसके अलावा TLM के द्वारा बहुत सारे डेवलपमेंट जो है उस पर फोकस किया जाता है और वेरियस स्किल्स बच्चों को सिखाई जाती है, मोटिवेट किया जाता है बच्चे को। साथ ही साथ मल्टी सेंसरी लर्निंग प्रोवाइड भी TLM के द्वारा करवाई जाती है और मल्टी सेंसरी लर्निंग जो है बहुत इफेक्टिव होती है बच्चों को लर्न करने में, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया अभी आ, आ, कि हम जब ऑडियो विजुअल दोनों जब लर्निंग करते हैं तो बहुत इफेक्टिव होती है। वो भी इसी का ही बेस्ड है मल्टी सेंसरी, क्योंकि मल्टी सेंसरी कहती है जब हम एक से ज़्यादा सेंसेस का यूज़ करके जब हम कोई लर्निंग करते हैं तो वो हमारी मल्टी सेंसरी लर्निंग कहलाती है। और TLM में हम जो है ऐसा TLM हमेशा बनाते हैं जिसमें हमारी एक से ज़्यादा सेंसेस का यूज़ हो, ऑडियो विजुअल हो या आपका ऑडियो कनेक्स्थेटिक हो, टेक्टाइल हो, कुछ भी हो, पर दो से ज़्यादा हो। तो जितना ज़्यादा हम सेंसेस का यूज़ करेंगे उतना ही हमारा teaching learning material इफेक्टिव बनेगा। साथ ही साथ बच्चा जो है बहुत ज़्यादा अच्छे से सीखेगा और उसे लॉन्ग टाइम तक जो चीज़ें याद रहेंगी। मैं जानती हूँ कि आप बड़ी देर से वेट कर रहे हैं कि टीचिंग एड और teaching learning material में डिफरेंस क्या है, तो चलिए शुरू करते हैं। टीचिंग एड जो है, a teaching aid is a tool और technology that use to support in teachings. Teaching learning aid जो है फुल ऑफ टेक्नोलॉजी से भरे हुए होते हैं, टूल्स होते हैं जो हमारी टीचिंग को सपोर्ट करते हैं। और teaching learning material क्या है? Teaching learning material are the material that have the actual target specific content in them. जो teaching learning material होता है एक तरीके के मटेरियल्स हैं और इसलिए उनको मटेरियल बोला जाता है, लेकिन ये पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक टारगेट बिहेवियर जो टीचर ने पढ़ाना है, जो कंटेंट पढ़ाना है, उसी से रिलेटेड होते हैं, उसी के लिए बनाए जाते हैं। लाइक एग्जाम्पल के तौर पे एग्जाम्पल टीचिंग एड के चार्ट, कंप्यूटर, प्रोजेक्टर और teaching learning material के एग्जाम्पल हैं slides, film script, real objects. Chart paper, computer जो प्रोजेक्टर हैं वो आपका किसी भी और भी चीज़ के लिए यूज़ हो सकते हैं। लाइक एग्जांपल के तौर पे चार्ट पेपर का मैं यूज़ अदर चीज़ के लिए भी कर सकती हूँ, लाइक कवर चढ़ाने के लिए भी कर लिया, लेकिन वो टीचिंग एड है क्योंकि टीचिंग को सपोर्ट भी कहीं ना कहीं करता है। कंप्यूटर, कंप्यूटर सिर्फ एक एजुकेशन फील्ड में तो यूज़ नहीं होता, आप ऑफिस में जाओ वहाँ पे भी यूज़ होता है। ऐसे ही प्रोजेक्टर प्रेजेंटेशन देने के लिए बहुत सारे ऑफिस में यूज होता है। तो ये टीचिंग का सपोर्ट करते हैं और ऐसा नहीं है वो टीचिंग के लिए ही बनाए गए हैं। इसी तरीके से आपका teaching learning material स्लाइड्स हैं, वो स्पेसिफिक जो है किसी टॉपिक पे बनाई जाती है। लाइक अभी एग्जांपल ले लीजिए, जहाँ आप देख रहे हैं, आप कंप्यूटर पे देख रहे हैं या फोन में देख रहे हैं, लैपटॉप पे, ऐसा नहीं है उसका सिर्फ आप टीचिंग के लिए यूज करते हैं, उसमें बहुत सारे काम भी कर रहे हैं, लेकिन टीचिंग को कहीं ना कहीं सपोर्ट करता है, तो इसलिए टीचिंग एड है। लेकिन आप अभी मेरी स्लाइड्स देख रहे हैं, वो स्लाइड्स जो हैं टीचिंग के लिए बनी हुई है, स्पेसिफिक इसी कंटेंट के लिए बनी गई है, इसलिए वो teaching learning material है। इसके अलावा फिल्म स्क्रिप्ट, रियल ऑब्जेक्ट्स, ये सब आपके teaching learning materials में आते हैं। नेक्स्ट आपका it's prepared by professional expert and external commercials body. इसको जो है प्रिपेयर्ड किया जाता है प्रोफेशनल्स के द्वारा, एक्सपर्ट्स के द्वारा या कमर्शियल बॉडीज के द्वारा, यानी कंपनीज के द्वारा। अब कंप्यूटर का एग्जांपल ले ली, बहुत सारी उसमें टेक्नोलॉजी है, तो प्रोफेशनल्स भी चाहिए, एक्सपर्ट्स भी चाहिए, उनको किस तरीके से जोड़ तोड़ करना है, साथ ही साथ कंपनीज भी चाहिए जो उसको मैन्युफैक्चर कर सके। इसके अलावा जो है आपका teaching learning material जो है स्पेसिफिक एजुकेशन फील्ड से जो प्रोफेशनल्स हैं वही बनाते हैं, लेकिन स्टूडेंट भी बना सकते हैं, लेकिन हमेशा टीचर की गाइडेंस के अंदर बनाते हैं, उसके अंडर में रह के बनाते हैं, अपने आप से वो कभी नहीं बना सकते हैं जब तक वो पूरी तरीके से उस चीज़ के प्रोफेशनल्स ना हो जाए। और टीचिंग एड जो है टीचर और स्टूडेंट दोनों ही एकेडमिक और नॉन एकेडमिक स्किल्स के लिए यूज़ किया जा सकता है। लाइक एग्जांपल के तौर पे कंप्यूटर की मैं बात कर रही हूँ, कंप्यूटर को मैं एक अभी पढ़ने के लिए भी यूज़ कर सकती हूँ, गेम खेलने के लिए भी कर सकती हूँ, लेकिन teaching learning material हमेशा आपका आप जो आपने टॉपिक्स पढ़ने हैं उसके लिए ही यूज़ हो सकता है और वो टॉपिक आपके सिलेबस आपके करिकुलम से रिलेटेड होगा। उम्मीद कर रही हूँ कि आपको teaching learning aids sorry teaching aids और teaching learning materials में डिफरेंस आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया है तो मुझे ज़रूर बताइएगा, और कैसे बताएंगे, वीडियो को लाइक और शेयर करके। साथ ही साथ अगर चैनल पे नए हैं तो ऐसी इंफॉर्मेशन के लिए, अपडेट के लिए और नॉलेज के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे इस चैनल पे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिले। साथ ही साथ मुझे खूब सारा कमेंट भी करिएगा ताकि मुझे पता लगे कि आपको ये मेरी प्रेजेंटेशन कैसी लग रही है। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलेंगे।